तो आज हम करेंगे Prama Company के DVR को Online आपको बताएं के कैसे Online होता है यहां पर हमारे पास Prama Company के DVR लगा हुआ है और साथ में हमने लिया है Master л का 4G router इसमें डाल दिया जाता है 4G SIM हमने अल्रेडी सिम डाल दिया इसमें 4G और साथ में लेंगे लगा दिया इसके पीछे और एक लेंगे लगा दिया डीवीर में इसको ओनलाइन करने के लिए तो आईए करते हैं इस डीवीर को ओनलाइन और आपने अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी नई अपडेट्स और वीडियो आपके तक पहुंचती रहें तो गाइज देखिए कैसे इसको ओनलाइन किया जाता है सबसे पहले आप होम पे क्लिक करेंगे बिलकुल लेफ्ट एंड साइड यह उपर है हॉम का उप्शन वह दिया हुआ होँ का तो हम जाएंगे होँ में लिए होँ पे क्लिक करेंगे सबसे पहले इसके बाद यहां पर काफी सारी ओप्शन यहां चीमक्राइब यहां पर एक एवर कोड आ रहा है जिसके जरिए आप डाउनूड कर सकते हो और करेंगे इसको इनेबल करेंगे इसका स्टेटस जो है इंटरनेट का ओनलाइन करने के लिए यहां पर भी टिकल लगा करेंगे यह लाइसन्स एग्रिमेंट इसको टिकल लगा करेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही मैं अपलाई करूंगा स्टेटस जो है वह ओनलाइ करने के बाद इसका प्रोसेस हो तो गाइज यह Android और iOS दोनों पर online हो जाएगा आपके पास अगर Apple का सेलफोन है या Android सेलफोन है कोई भी इसी भी कंपनी का तो यह सभी पर online हो जाएगा तो सबसे पहले जाएंगे प्रामा के लिए इसको आप करोगे इनस्टाल और यह डाउंड होगी पहले और फिर इसको हमने इस्टाल करना है कि तो गाय उतने टाइम आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा और यह 71 MB का सौटवेर है तो अभी डाउन यदो हो रहा है हमारा सौटवेर हो चुका है डाउनलोड कम्प्लीट और अभी इंस्टालिंग आ रहा है हमारे मुबाईल में प्रामा उनलाइन तो गाइज आप प्रामा के किसी भी DVR को ऐसे ही ऑनलाइन कर सकते हो जैसे अभी मैं बता रहा हूं अगर आपके पास NVR है प्रामा का तो भी उसका प्रसेस जो है ऑनलाइन का वो सेम ही रहेगा अभी हमें सोफ्ट्वेर को ओपन करेंगे है कि यहां पर open हो 줄 के सकैनिक हो रही है है THE FA तो यहां पर open पर क्लिक करेंगे आपो कि ओपन पे क्लिक करने के बाद यहां पर यह होने में 30 सेकंड लेता है और होने के बाद आपको अप्शन आएगी तो देखिए अभी हो चुका यहां पर आप करोगे अक्सेस देने के लिए प्रामा को यहां पर लॉग इन और रिजिस्टर की ओप्शन आ रही है इस पर क्लिक करें कर रहे हो तो यहां पर नीचे रोप्शन आ रही है तो यहां पर क्लिक करना आपने है अब मबाईब फोन क्रा सकते हो मबाईल फॉन के प्रूब कर दिया अब सबसे लास्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे रिजिस्टर बाई तो यहां पर आप अपना मॉबाइल नमबर जो भी आपका सेल में चल रहा है उसी मॉबाइल नमबर को इसमें डालेंगे है है स अमबई दाल दिये मैंने यहां पे तो नीचे आप देंगे पासवर्ड आप कोई भी पासवर्ड दे सकते हो वस इतना है कि आपका याद रहरी वीं तो आपके मोबाइल नमबर जो आपने फिल किया होगा इसमें उसके पहले आप एक कैप्चा भनेंगे यहां पर यूएट टी सिक्स गाइज इसके लेटर जैसे भी आपको वैसी डालने अगर कैपिटल लेटर हैं तो कैपिटल लेटर अगर स्मॉल है तो समॉल जैसे भी दिया इसमें और फिनिश पे क्लिक कर दिया तो अभी अब इसा इंटर्फेस आ रहा है सबसे पहले आप करेंगे इसको अगर आपने दिवाइस एड करना है पहली बार ऑप न्लाइन कर रहे हो आप न्यू डिवाइस पर क्लिक करेंगे और एड डिवाइस पर क्लिक करने के बाद आप इस प्रामा के डिवीर का जो क्योवर कोड आया था एड़ डिवाइस वाला एक बार आपको फिर दखा देता हूं कि कौनसी ऑप्शन पर जाना है आपने डिवीर में तो माउस के जरीए आप राइट क्लिक करेंगे यहां पर आ पारानवा ड़्मा तो यहां से के अएड़ करने के जिए लिग है डाउनटोंड प्रामा ओंडाइन और दूसरा उप्शन है डिवाइस यानि के डि यह डियर को एड करने के लिए तो मॉबाइल से प्लस पीक्र करेंगे और यहां से क्यओंण चिक यहां से क्योशन ओपूह तो यहां पर DVR का सीरे नंबर और मॉडल नंबर आ रहा है इसको सेव करेंगे तो यहां पर अगर फिंगर अफंटिकेशन लगा नहीं है तो लगा सकते हो भी जुरूत नहीं स्केप कर दिया तो यह हमारा DVR जो है वह ओनलाइन हो चुका है तो देखिए हमारे पास तीन कैमरी चल रहे थे तो अभी यह तीनों कैमरें हमारे ओनलाइन हो चुका है तो यहां पर डबल क्लिक करके कैमरा को बढ़ा कर सकते हो सक्रीन को और यहां पर नीचे आरही है बेसी को अबीडिक कर दोगे तो इसकी क्वल्टी थोड़ी जनरेट हो जाएगी यानिकि थोड़ी क्वल ऑंलाइन एप में जो हमने डाँनओड और इंस्टॉल्ड किया था प्रामा ओंलाइन पर क्लिक करेंगे यहां पर डीवियर की में जा थे इस पर क्लिक कर देंगे और यह हमारे कैमरा जो के ऑन लाइन हो चुके है तो घायज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और अगर और इसके related आपकी कोई भी क्योरी हो किसी भी किसम की आपको समस्या हो या दूबीदा हो तो आप मुझे इस पे भी कमेंट कर सकते हो इस वीडियो पे और मिने अपना WhatsApp नंबर भी दे रखा है आप इस पे भी message करके कुछ भी पूछ सकते हो तो गायद हमारे चैनल को subscribe कर दें और कैसी लगी वीडियो ये जरूर बताएं comment करके thank you very much for watching this video thank you